करनाल के इंदरी के गाउं बयाना में खेतों में काम कर रही एक मजदूर के ईकरंट लगने से मोध हो गई करंट लगते ही मजदूर को सरकारी अस्पताल लाया गया परंतू डोक्ट्रों ने उसे मृत घोशित कर दिया मिली जानकारी के अनुसार गाउं बयाना का रहने वाला 45 वर्षी यासीन मजदूरी का काम करता था वह गाउं में ही एक व्यक्ति के खेतों में काम करने के लिए गया हुआ था जो पास में ही मकान निर्मान का कारिय चल रहा था दो पहर बात मकान निर्मान में कारियरत एक मजदूर ने यासीन को सर्या पकड़ने के लिए कहा जिस पर यासीन ने सर्या को पकड़ कर उपर उठाया तो वह उपर से गुजर रही 11,000 वोल्टेस की बिजली की तारों से टकरा गया यासीन के हाथ में सर्या होने के कारण उसे बिजली ने पकड़ लिया और वह बूरी तरह से जुलस गया यासीन को तुरंत इलाज के लिए सरकारी अस्पताल लाया गया जार डोक्टरों ने उसे मृत घोशित कर दिया गटना की सूचना मिलते ही पुलिस मोके पर पहुँची और मामले की जान शुरू कर दी यासीन सनोफ अबिदुल्ला पंतारीस साल का जो मेल है ब्यानना से आया था मरी तवस्था में चार बज़ कर पांच मिनट कर तो हमने इसको देखा चेक किया मरी तवस्था में था हमने पुलिस में वी आई कर दी है उसके बाद अब पुलिस वाले आये हैं यह अपनी पारवाई अपने हिसाब से लगने की जो इनकी हिस्ट्री है वो तो करेंट लगने से विए बोल रहे हैं उसके बाद अगर के साथ सब्सक्राइब है ऐसे ही लेटेस्ट परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें घन्ने वादी कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर मांने वारे जन्ने बढ़ वोगने घन्ने वारे जो वादेव झाल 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 झाल